हाय बच्चे लोग, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे और अच्छी तरीके से खेल कूद रहे होंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल जायसवाल और आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR Juniors. तो दोस्तों एक सरप्राइज आपको बहुत दिनों से मैं आपको देने की कोशिश कर रहा था, जो कि है एक न्यू टीचर। तो वो JR Juniors पे हमारे साथ जुड़ गई हैं। दोस्तों मैं तो आपको पढ़ाता रहूंगा ही, बहुत सारे सब्जेक्ट्स मैं आपको पढ़ाता रहूंगा, लेकिन जो बाकी छोटे बच्चे हैं उनके लिए हमने एक नई मैडम को हायर किया हुआ है और वो मैडम का नाम है प्रिया मिश्रा मैडम। तो अभी आपको प्रिया मिश्रा मैडम पढ़ाएंगे बहुत सारे अलग अलग सब्जेक्ट्स, बीच बीच में मेरे वीडियोस भी आएंगे, बीच बीच में उनके वीडियोस भी आएंगे और बहुत अच्छी तरीके से हम सभी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे। तो बस हमारे साथ बने रहना। तो अभी मैं जा रहा हूं, अभी प्रिया मैडम लेक्चर को शुरुआत करेगी, वीडियो की शुरुआत करेगी, पढ़ाने को शुरुआत करेगी। तो आप लोग बस सपोर्ट करना और अच्छे अच्छे लाइक और अच्छे अच्छे कॉमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है?
Hello my dear friends, my name is Priya and welcome to JR Juniors. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज का लेक्चर है हमारा 4th स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स का lecture and chapter name is fourteenth chapter division part two. Division हमने पहले भी प्रीवियस लेक्चर में भी देखा है, इस इस लेक्चर का division Part-2 इस चैप्टर का प्रीवियस लेक्चर जिन्होंने भी नहीं देखा है प्लीज़ आप लोग देखिए। लेक्चर नंबर टू है ये और लेक्चर नंबर वन पहले जाके देखिए, अच्छे से उसको समझिए एंड अपने डाउट्स क्लियर कीजिए division को लेके। ओके, देन ये वाला वीडियो देखेंगे और इसमें हम समझेंगे टू थ्री स्टेप्स के। उस वाले प्रीवियस लेक्चर में हमने हमें कुछ ऐसे टू स्टेप्स के दिए हुए थे क्वेश्चंस और उसको सॉल्व करना था हमें। ओके, टू टू डिजिट्स के नंबर थे जो कि बहुत इजी था, बट मतलब अच्छी तरह से हमने समझा था division उस लेक्चर में भी। और इसमें भी हमें क्या समझना है, हमें थोड़ा सा टू स्टेप्स से थ्री स्टेप्स पे लेके आ गया है। ओके, सो इसमें हम क्या करने वाले हैं, थ्री स्टेप्स के डिविजन्स सॉल्व करने वाले हैं। ओके, इसमें हमें कुछ फोर क्वेश्चंस दिए हुए हैं जिसमें से थ्री क्वेश्चंस मैं आप लोगों को यहाँ पे सॉल्व करवाऊंगी एंड रिमेनिंग वन क्वेश्चन जो रहेगा वो लोग आप लोग आप लोग अपने नोटबुक में सॉल्व करेंगे। ओके, एंड आंसर कमेंट करेंगे। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट वीडियो, फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है कि हमें डिवाइड करना है किसको, हमें डिवाइड करना है फोर को किससे, फोर एट फोर। हमें चार सौ अड़तालीस मीन्स कि फोर एटी फोर हमें दिया हुआ है और उसको डिवाइड करना है फोर से। तो हम कैसे करेंगे, हम स्टार्ट करते हैं पहले। सो, हम मैंने पहले ही भी आप लोगों को बताया है division चैप्टर में कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन स्टेप से स्टार्ट करेंगे, डायरेक्ट टू स्टेप से नहीं जाएंगे हम, हम स्लोली स्लोली करेंगे और अच्छी तरह से राइट करेंगे। ओके, सो फर्स्ट स्टेप से वन वन स्टेप से हम लोग धीरे धीरे आगे करेंगे। सो, पहला हम लोग क्या करना है, हमें पहले पहले जो हमें फर्स्ट नंबर दिया हुआ है उसको डिवाइड करना है, देन हम सेकंड पे आएंगे एंड देन हम थर्ड पे आएंगे। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट फोर को डिवाइड देना है, किससे? फोर को देना है, फोर को फोर से डिवाइड देना है। इसके लिए सबसे ज़रूरी क्या है? टेबल आना, और अगर टेबल आता है तो फटाफट से ये सॉल्व हो जाएगा। सो फोर के टेबल में फोर आता है, ऑफ कोर्स आता होगा, ये तो छोटे छोटे बच्चे भी बता देंगे कि फोर के टेबल में फोर ऑफ कोर्स आता है। सो, कितने टाइम्स में आता है? फोर वन ज़ा फोर, तो वन टाइम में आया तो ऊपर क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। ओके, ऊपर वन आ गया एंड नीचे क्या आ जाएगा? फोर आ जाएगा। देन क्या करना है हमें? माइनस करना है। क्या याद रखना है हमें कि division में माइनस होता है एंड मल्टीप्लिकेशन में प्लस होता है। ओके, सो माइनस करेंगे, फोर में से फोर को माइनस किया तो क्या बच जाएगा? ज़ीरो। ज़ीरो हो गया। देन क्या करेंगे हम? सेकेंड स्टेप पे आएंगे, मीन्स कि जो हमारा सेकेंड नंबर है क्या है? एट है, और वो एट कहाँ पे आ जाएगा? एट आ जाएगा सेकेंड स्टेप पे, जो कि है यहाँ पे। सेकेंड स्टेप पे आ गया। अब हमें क्या करना है? अब हमें एट को डिवाइड देना है। क्या फोर के टेबल में एट आता है? आता है। कितने टाइम्स में आता है? टू टाइम्स में आता है। फोर वन ज़ा फोर एंड फोर टू ज़ा एट। तो कितने टाइम्स में आता है? टू टाइम्स में आता है। और जितने टाइम्स में आता है वो टाइम को क्या लिखना है? ऊपर लिखना है। मीन्स कि टू टाइम्स में आता है तो टू आ जाएगा ऊपर एंड क्या आता है? एट आता है, तो एट क्या आ जाएगा यहाँ पे, और उसको क्या करेंगे हम? माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट किया, एट में से एट गया तो eight minus eight is zero, तो यहाँ क्या आ गया? ज़ीरो आ गया। देन, देन हमारा लास्ट वाला नंबर क्या है? लास्ट वाला नंबर है हमारा फोर, तो दोबारा से आ गया फोर। तो अब क्या सोचना है? सोचना है कि फोर के टेबल में फोर आता है, ऑफ कोर्स आता है। तो फोर कितने टाइम्स में आता है फोर के टेबल में? वन टाइम में। फोर वन ज़ा फोर, सो वन आ जाएगा ऊपर एंड फोर आ जाएगा नीचे। देन क्या करना है हमें? लास्ट स्टेप माइनस, तो हो गया हमारा फोर में से फोर माइनस एंड रिमेनिंग हमारा आंसर क्या मिल गया हमें? ज़ीरो। तो ऑफकोर्स आप लोगों को, आई होप कि आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से ये division समझा होगा। ओके, देन हम क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम है, जैसे ये डिवाइड है वैसे ये भी डिवाइड है, ये भी जैसे ये थ्री स्टेप का है वैसे ये भी थ्री स्टेप का है एंड ये भी थ्री स्टेप का होगा, और ये भी वैसा ही इजी इजी है। तो चलो फटाफट से सॉल्व करते हैं और अच्छी तरह से आज division को ख़त्म कर देते हैं। सो, क्या करना है हमें, थ्री से डिवाइड देना है थ्री नाइन्टी सिक्स को। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। क्या थ्री के टेबल में थ्री आता है? हाँ ज़रूर आता है। कितने टाइम्स में आता है? थ्री वन ज़ा थ्री, सो वन आ जाएगा ऊपर एंड थ्री आ जाएगा नीचे। आ गया। अब क्या करना है हमें, थ्री में से थ्री को माइनस करना है, तो यहाँ हो गया माइनस, मीन्स कि यहाँ आ गया ज़ीरो। थ्री में से थ्री को माइनस किया तो आ गया ज़ीरो। देन, देन हमें क्या करना है, ये फर्स्ट वाला, सेकंड वाला जो नंबर है वो कहाँ आ जाएगा, आ जाएगा यहाँ पे, मीन्स कि सेकंड स्टेप पे आ गया। अब हमें क्या सोचना है, हमें सोचना है कि थ्री के टेबल में नाइन आता है क्या, नाइन आता है क्या? हाँ आता तो है, बट कितने टाइम्स में आता है? सो फटाफट से काउंट करो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो ऊपर आएगा थ्री, क्योंकि थ्री टाइम्स में आता है। क्या आता है? नाइन आता है, तो आ गया नाइन हमारा। अब हमें क्या करना है, अब हमें माइनस करना है। Three minus, sorry nine minus nine is zero. So आ गया हमारा ज़ीरो। अब क्या करेंगे हम, अब लाएंगे हम हमारे थर्ड नंबर को ऊपर से नीचे, मीन्स कि यहाँ आ गया। सो, अब क्या सोचना है हमें, हमें सोचना है कि थ्री के टेबल में सिक्स आता है क्या? आता है, बट कितने टाइम्स में आता है? टू टाइम्स में आता है। कैसे? थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ऊपर आ जाएगा टू, बिकॉज वो टू टाइम्स में आता है, एंड नीचे क्या आ जाएगा सिक्स। अब हो गया ये लास्ट स्टेप हमारा, इसमें क्या करेंगे हम, माइनस करेंगे। सिक्स माइनस सिक्स इज ज़ीरो। बहुत इजी था ना। हमारा रिमेनिंग क्या मिल गया हमें, zero. Okay, so I hope कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे से समझा हो। अब हम करते हैं हमारा थर्ड एग्जाम्पल। सो आ गया हमारा थर्ड क्या एग्जाम्पल। थर्ड एग्जाम्पल में हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया है टू एंड उसको क्या करना है, डिवाइड करना है फोर सिक्सटी एट से। फोर सिक्सटी एट को डिवाइड करना है टू से। सो, हमें क्या सोचना है, सबसे पहले टू के टेबल में फोर आता है क्या? आता है क्या? आता है। आ गया ना मन में कि हाँ हाँ आता तो है, बट कितने टाइम्स में आता है? टू टाइम्स में आता है। कैसे? टू वन ज़ा टू एंड टू टू ज़ा फोर, तो ऊपर आ जाएगा टू एंड यहाँ क्या आ जाएगा, फोर। अब क्या करेंगे हम? माइनस करेंगे। So four minus four is zero. Then हमारा सेकेंड स्टेप, सेकेंड स्टेप में क्या आएगा? ऊपर का सेकेंड नंबर जो कि है सिक्स। अब सिक्स को क्या कर <laughs> सॉरी अब सिक्स को क्या करना है? सिक्स को लिए सोचना है हमें कि टू के टेबल में सिक्स आता है क्या? आता है। कितने टाइम्स में आता है? थ्री टाइम्स में आता है। कैसे? टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर एंड टू थ्री ज़ा सिक्स। सो ऊपर आएगा थ्री, नीचे आएगा सिक्स और उसको क्या कर देंगे? माइनस। अब बताओ सिक्स में से सिक्स गया तो कितना बचा? ज़ीरो। अब हमें क्या करना है? अब हमें करना है हमारे लास्ट नंबर को ऊपर से नीचे लेके आ गए हम एट को यहाँ पे। अब हमें सोचना है कि टू के टेबल में एट आता है क्या? आता है। कितने टाइम्स में आता है? फोर टाइम्स में आता है। चलो तो ऊपर क्या आ जाएगा? फोर आ जाएगा एंड नीचे क्या आ जाएगा? एट आ जाएगा। अब हमें क्या करना है? एट में से एट को माइनस करना है। सो एट में से एट गया तो ज़ीरो। हमारा रिमेनिंग आंसर क्या मिल गया हमें? ज़ीरो। और ऊपर क्या मिल गया हमें? Two thirty four. I hope कि ये तीनों क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे से समझा हो और रिमेनिंग वन क्वेश्चन जो है वो लोग आप लोग अच्छी तरह से अपने नोटबुक में सॉल्व करेंगे। एंड आई होप कि आप लोग सो, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं वो लोग को। ओके, सो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।